छठे चरण में सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की अट्ठावन सीटों पर वोटिंग, ओवरऑल सत्तावन फीसदी रहा मतदान। पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा अठहत्तर परसेंट वोट पड़े। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग राजौरी संसदीय क्षेत्र में इतिहास रचा, पैंतीस साल बाद इक्यावन दशमलव तीन पांच फीसदी मतदान हुआ। यू पी में चौवन, बिहार में बावन और हरियाणा में उनसठ फीसदी वोट पड़े। झारखंड में इकसठ और ओडिशा में करीब साठ फीसदी मतदान हुआ। चुनाव के दौरान बंगाल में हिंसा, झारग्राम में बीजेपी कैंडिडेट प्रणत टुडू पर हमला, सुरक्षाकर्मी का फूटा सर, गाड़ी में भी तोड़फोड़ हुई। बंगाल के घाटाल में बीजेपी कैंडिडेट हिरणमय चटर्जी को जबरन रोका, टी एम सी कार्यकर्ताओं ने सड़क पर हंगामा किया, आगजनी की। केंद्रीय सुरक्षा बलों पर भड़की मेदिनीपुर से बीजेपी कैंडिडेट अग्निमित्रा पॉल, केशियारी में बूथों पर बीजेपी पोलिंग एजेंट की नो एंट्री का मामला। टी एम सी जहां जहां हार रही है वहां वो हमला कर रहे हैं, बीजेपी प्रत्याशी दिलीप घोष ने आरोप लगाया। चुनाव के दौरान पूंछ के शाहजहांपुर सेक्टर में पी डी पी और एन सी समर्थकों में हिंसक झड़प, घायल चार लोगों का इलाज जारी। बिहार से प्रधानमंत्री मोदी का विरोधियों पर डायरेक्ट अटैक, कहा इंडी वाले अपने वोट बैंक के गुलाम, वहां जाकर मुजरा करना है तो करें, मैं एस सी एस टी O B C के आरक्षण के साथ। बक्सर की रैली में बोले पी एम, पटना और दिल्ली के शहजादों के लिए उनका परिवार सब कुछ है, मेरे लिए आप ही मेरा परिवार हैं। काराकाट से पी एम मोदी ने तेजस्वी यादव पर निशाना साधा, कहा बिहार के गरीबों को लूटने वाले का जेल जाना काउंटडाउन शुरू हो गया। तेजस्वी यादव का पलटवार, बिहारी गुजराती से डरता नहीं, एक बार हाथ लगाकर तो दिखाइए। पी एम की भाषा उनके समर्थकों को भी पसंद नहीं आ रही है, आर जे डी नेता तेजस्वी यादव ने कसा तंज। पी एम के बयान पर बोले आर जे डी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी का पलटवार, तेजस्वी जनता के दिलों पर राज करते हैं, हार की वजह से पी एम कुछ भी बोल रहे हैं। पी एम के मुजरा वाले बयान पर सियासत तेज, आर जे डी सांसद मनोज झा ने पूछा क्या प्रधानमंत्री की भाषा ऐसी होनी चाहिए। टी एम सी नेता शशि पांजा ने भी पी एम के बयान की निंदा की, कहा उन्हें माफी मांगनी चाहिए और ऐसे शब्दों से बचना चाहिए। प्रियंका गांधी के निशाने पर भी रहे मोदी, कहा उन्हें पी एम पद की गरिमा रखनी चाहिए, हार से बौखला गए। पी एम मोदी पर आर जे डी उम्मीदवार मीसा भारती का पलटवार, बिहार में आज भी लालटेन युग। बी जे पी हार रही है इसलिए पी एम ऐसी भाषा बोल रहे हैं, कांग्रेस नेता पवन खेड़ा। दिल्ली में सियासी दिग्गजों ने की वोटिंग, सोनिया गांधी ने राहुल के साथ डाला वोट, प्रियंका गांधी अपने दोनों बच्चों के साथ वोट डालने पहुंची। सी एम केजरीवाल ने परिवार संग वोटिंग की, संजय सिंह, सौरभ भारद्वाज और कैलाश गहलोत ने मतदान किया। मनोज तिवारी, बांसुरी स्वराज, रामवीर सिंह बधूड़ी ने मतदान किया। मीनाक्षी लेखी और कपिल सिब्बल ने भी वोट डाला। दिल्ली में इंडिया टीवी के चेयरमैन और editor in chief Rajat Sharma ने मतदान किया। मैनेजिंग डायरेक्टर रितु धवन ने भी वोट का प्रयोग किया। रांची में पूर्व सी एम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना ने की वोटिंग, महेंद्र सिंह धोनी ने भी मतदान किया। हरियाणा में भी दिग्गजों ने किया मतदान, पूर्व सी एम मनोहर लाल खट्टर और सी एम नायब सैनी ने भी वोटिंग की। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला, दीपेंद्र हुड्डा ने भी वोट डाला। यू पी में लोगों ने बढ़ चढ़कर की voting, deputy C M Keshav Prasad Maurya ने प्रयागराज और प्रमोद तिवारी ने प्रतापगढ़ में मतदान किया। जम्मू कश्मीर में मतदान को लेकर दिखा उत्साह, अनंतनाग, राजौरी और कुलगाम में जमकर वोटिंग हुई। दिल्ली में कई जगह ई वी एम गड़बड़ी की मिली खबरें, रैन बसेरा बूथ उन्यासी पर मतदान शुरू होते ही ई वी एम खराब, कांग्रेस और आप कार्यकर्ताओं ने शिकायत दर्ज की। वोटिंग के दौरान मिल रही शिकायतों पर चुनाव आयोग तुरंत एक्शन ले, आप सांसद संजय सिंह ने मांग की। पश्चिम बंगाल विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी ने मतदान किया, नंदीग्राम के एक मतदान केंद्र पर वोट डाला।
मोतिहारी में भारत नेपाल बॉर्डर रहा सील, वोटिंग की वजह से फैसला लिया गया। उड़ीसा सी एम नवीन पटनायक ने दिया वोट, लोकसभा और विधानसभा चुनाव में बी जे डी की जीत का दावा। दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर में दिखा जबरदस्त उत्साह, स्ट्रेचर पर वोट डालने आया सत्तानवे साल का मतदाता। सोनपुर में पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने अपनी पत्नी के साथ वोट डाला, कहा बड़े अंतर से बी जे पी जीतेगी। यू पी के सुल्तानपुर में मतदान केंद्रों का निरीक्षण करती नजर आएगी मेनका गांधी, बी जे पी की कैंडिडेट मेनका है। आजमगढ़ में सपा प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव ने बड़ी जीत का दावा किया, कहा पी एम असली मुद्दों से भटकाने का काम कर रहे हैं। हरियाणा के सी एम नायब सैनी बोले, पी एम मोदी के काम से लोग प्रभावित हैं, प्रदेश की सभी दस सीटें जीतेंगे। हिमाचल के विजयपुर में B J P chief J P Nadda ने पिता ने मतदान किया, वरिष्ठ नागरिक होने की वजह से होम वोटिंग की सुविधा मिली। फिल्म एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा ने वोटिंग की, दिल्ली आकर मतदान किया, फोटो शेयर किया। पी एम मोदी ने कहा, इंडी गठबंधन जब ई वी एम को गाली देना शुरू कर दे तो समझ लेना कि एन डी ए की सफलता का एग्जिट पोल आ चुका है, चार जून को नया रिकॉर्ड बनने वाला है। पी एम मोदी ने आर जे डी पर हमला बोला, कहा लालटेन वालों ने बिहार में अंधेरा फैलाया, सिर्फ एक ही घर में रोशनी। सी एम योगी ने बलिया में चुनावी रैली की, कहा दस साल में पी एम मोदी ने देश से आतंकवाद और नक्सलवाद को खत्म किया। यू पी के चंदौली में सी एम योगी ने रैली की, कहा लोग कह रहे हैं राम भक्त ही राज करेगा दिल्ली के सिंहासन पर। वाराणसी में प्रियंका गांधी और डिंपल यादव ने रोड शो किया, इंडिया अलायंस के उम्मीदवार अजय रॉय के लिए वोट मांगे। गोरखपुर में प्रियंका और अखिलेश की साझा रैली, सपा कैंडिडेट काजल निषाद के लिए वोट मांगे। गोरखपुर की जनता ने तय कर लिया कि बी जे पी का गोरखधंधा बंद करवाएगी, अखिलेश यादव का बयान। वाराणसी के काल भैरव मंदिर पहुंची प्रियंका गांधी और डिंपल यादव, आरती कर आशीर्वाद दिया। अमृतसर में राहुल गांधी ने किसानों को भरोसा दिया, एन डी ए सरकार बनने पर कर्ज माफ करेंगे, एम एस पी पर कानूनी गारंटी देंगे। हिमाचल के रोहर में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की रैली, कहा कांग्रेस और इंडिया अलायंस संविधान बचाने के लिए लड़ रहा है, चार जून को इंडी गठबंधन की सरकार बनेगी, मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश का बयान, चार जून को पूरा देश पी एम मोदी को अलविदा कर देगा। हिमाचल के कांगड़ा में अमित शाह ने रैली की, राहुल पर निशाना साधा, कहा एटम बम से नहीं डरते। पाकिस्तान के पूर्व मंत्री चौधरी फवाद हुसैन ने केजरीवाल के लिए वोट की अपील की, सोशल मीडिया पोस्ट कर लिखा नफरत को हराने के लिए वोट करें। पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद चौधरी ने पोस्ट पर भड़के अरविंद केजरीवाल, कहा हमारे मामले में दखल न दे, अपना देश संभाले। कल से पंजाब दौरे पर रहेंगे सी एम केजरीवाल, तीस मई तक करेंगे चुनाव प्रचार, तीस मई तक ही चुनाव प्रचार की गुहार लगाएंगे। पंजाब में बी जे पी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरेगी, प्रभारी विजय रूपाणी का बयान। पंजाब के भटिंडा में बोले राजस्थान के सी एम भजनलाल शर्मा, जनता बी जे पी के साथ है, वो कांग्रेस और आपकी सच्चाई जान चुके हैं। लुधियाना में उत्तराखंड के सी एम पुष्कर धामी ने चुनाव प्रचार किया, कहा कांग्रेस और आप पार्टी लोगों को धोखा दे रही है। होशियारपुर से बी जे पी प्रत्याशी अनीता सोमप्रकाश ने प्रचार किया, फगवाड़ा में ट्रैक्टर रैली की। बिहार दौरे पर A I M I am chief Asaduddin Owaisi, कहा मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का ओवैसी पर पलटवार, जिनका भाई हिंदू को मिटाने की बात करता है उनका विरोध होना ही चाहिए।
गिरिराज सिंह ने लालू तेजस्वी पर निशाना साधा, कहा चार जून को चुनाव हारकर बाप बेटा किसी मस्जिद में पड़े रहेंगे। एन डी ए को चार सौ पार से कोई नहीं रोक सकता, चिराग पासवान का बयान। असम के सी एम हेमंत बिस्वा ने कहा छठे सातवें चरण में चार सौ पार का आंकड़ा पार होगा। दिल्ली की सातों सीट हार रही है भारतीय जनता पार्टी, आप नेता दुर्गेश पाठक। तेजस्वी यादव पर आचार्य प्रमोद कृष्णम का पलटवार, कहा टन टनाटन टन टन तारा, पूरा विपक्ष बंटा धारा। अजीत गुट के नेता सुनील तटकरे का बयान, महाराष्ट्र में महायुति की विजय होगी। निर्दलीय विधायक राकेश दौलताबाद का दिल का दौरा पड़ने से निधन, पी एम मोदी ने दुख जताया। केरल में नेवी की पासिंग आउट परेड, वायुसेना प्रमुख ने परेड की समीक्षा की। राजस्थान में चौदह मुस्लिम समुदाय को ओ बी सी तहत मिले आरक्षण की होगी समीक्षा, सामाजिक न्याय मंत्री का ऐलान। राजकोट में टी आर पी गेम जोन में लगी आग, गेम जोन में मालिक को डिटेन किया गया। गेम जोन के एक हिस्से में रेनोवेशन का चल रहा था काम, दो दिन पहले शॉर्ट सर्किट के बाद किया गया था बंद। गेम जोन में आग लगने पर सख्त गुजरात सरकार, सी एम भूपेंद्र पटेल ने जांच के लिए एस I T गठित की। बांग्लादेश के सांसद अनवारुल आजिम की हत्या का मामला, भांगर में सी I D ने चलाया सर्च अभियान। छत्तीसगढ़ के बेमेतरा में सबसे बड़ा बारूदी फैक्ट्री में विस्फोट, एक की मौत, छह घायल। बेमेतरा के बारूद फैक्ट्री ब्लास्ट मामले में मजिस्ट्रेट जांच के आदेश, सी एम ने जानकारी दी। पुणे हिट एंड रन मामले में नाबालिग आरोपी के दादा भी अरेस्ट, अलग से दर्ज की गई एफ I R. Maharashtra के ठाणे में एक होटल में आग लगी, आग पर काबू पाया गया। भिवंडी में बेचा जा रहा है नामी कंपनी का नकली मसाला, चार लाख के नकली सामान के साथ दो लोग गिरफ्तार। तिरुवनंतपुरम में गूगल मैप के भरोसे जा रही कार नदी में गिरी, कार और पर्यटक रेस्क्यू किया गया। तिरुवनंतपुरम पहुंचे बी सी सी आई के सचिव जय शाह, बालाजी मंदिर में दर्शन कर आशीर्वाद लिया। कर्नाटक के उडुपी में दो गुटों में गैंगवार, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। मामले में गिरफ्तार तीन लोग एक जून तक न्यायिक हिरासत में रहेंगे। कार बेचने को लेकर गैंगवार हुआ था। उडुपी गैंगवार को लेकर बी जे पी ने साधा निशाना, कहा पपेट पुलिस के आगे अपराधी बेलगाम। कर्नाटक के चेनागिरी में पुलिस हिरासत में मौत का मामला, बीन ने थाने पर पथराव किया। चौबीस मई को आदिल की पुलिस हिरासत में हुई थी मौत, क्लैम्पिंग के आरोप में पुलिस ने अरेस्ट किया था। खुल गए हेमकुंड साहिब के कपाट, रोजाना पैंतीस सौ श्रद्धालु कर सकेंगे दर्शन। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने अमृतसर के गोल्डन टेम्पल में माथा टेका, चुनाव के बीच अरदास की। आंध्र के दौरे पर एम पी के सी एम मोहन यादव नंदयाल में मल्लिकार्जुन मंदिर में दर्शन किए। बदायूं में शख्स के बेटे की चाहत में बना हैवान, आठ महीने की प्रेग्नेंट पत्नी का पेट हंसिया से काटा। दिल्ली के मुंडका इंडस्ट्रियल एरिया में लगी आग, आग पर काबू पाया गया। कुलगांव में दर्दनाक सड़क हादसा, पंजाब की चार लोगों की मौत, तीन अन्य लोग घायल हुए। तिरुवनंतपुरम में बी जे पी का प्रदर्शन, पुलिस ने पानी की बौछार की। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में भारी बारिश, चिलचिलाती गर्मी से राहत। भीषण गर्मी के बीच ग्वालियर में पानी के लिए हाहाकार, टैंकों से पानी भरते दिखे लोग। बंगाल के तूफान रेमल को लेकर alert, N D R F inspector Zaheer Abbas बोले किसी भी परिस्थिति से निपटने को तैयार। हरियाणा के सिरसा में हीटवेव का प्रकोप, मौसम विभाग के मुताबिक पैंतालीस डिग्री सेल्सियस पहुंचा तापमान। मलेशिया मास्टर्स के फाइनल में पहुंची पी वी सिंधु, सेमीफाइनल में थाईलैंड की बुस्नानान को हराया।
विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप के दो सौ मीटर टी ट्वेल्व इवेंट में सिमरन शर्मा ने जीता गोल्ड, पैरा ओलंपिक में कोटा भी पक्का किया। महाकाल के दरबार में एक रवीना टंडन बेटी के साथ आशीर्वाद लिया।